Neeti ने निकाला गुरिंदर पर गुस्सा, पटक कर फोड़ा गुरिंदर का फोटो फ्रेम। राजीव ने पकड़ा रंगे हाथ। दोस्तों, सीरियल Parineeti में आ रहे हैं ढेर सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां Neeti कर रही है हाई वोल्टेज ड्रामा। Neeti की चल रही है मेहंदी। Neeti नहीं चाहती कि वो शैली के नाम की मेहंदी लगाए, इसीलिए वो एस लिखती है संजू के नाम का। इसके अलावा डिजाइन भी वो संजू से ही पूछती है। यहाँ पर परी बार बार राजीव से डिजाइन पूछती रहती है, लेकिन राजीव तो Neeti को डिजाइन बता रहा होता है, इसीलिए परी भी राजीव से गुस्सा हो जाती है और पहली बार परी की इनसिक्योरिटी साफ देखने को मिलती है, जो देखकर राजीव खुश हो जाता है। ऐसे में राजीव कहता है कि तुमसे मुझे कोई नहीं छीन सकता, तुम मुझे इतना प्यार जो करती हो। वहीं दूसरी ओर हमें देखने को मिल रहा है कि परी और राजीव की नजदीकियों से बहुत बुरी तरह से जल रही है Neeti और Neeti को आ रहा है गुस्सा। वहीं ताई जी के सामने भी Neeti का पर्दाफाश हो गया है और ताई जी कहती है, मुझे सब पता है तू क्या करने की कोशिश कर रही है, ज्यादा भोली मत बन। वहीं अब Neeti गुस्से में आती है कमरे में और फोड़ देती है गुरिंदर का फोटो फ्रेम और कहती है, आज आपकी वजह से परी और राजीव इतने करीब है जो कि मुझसे देखा भी नहीं जा रहा। और Neeti फोटो फ्रेम फोड़ देती है गुरिंदर का गुस्से में। तभी यहाँ पर राजीव आ जाता है और सब कुछ देख लेता है, Neeti का गुस्सा भी और Neeti की जिद भी। ऐसे में राजीव को पता चल चुका है कि Neeti कर रही है याददाश्त जाने का नाटक। Neeti की कोई मेमोरी लॉस नहीं हुई है। राजीव के सामने आ गया है सच, यानी कि राजीव और ताई जी का जो शक था वो सही था। Neeti कर रही है इतने दिनों से नाटक। यहाँ तक कि राजीव को ये भी समझ आ चुका है कि Neeti ने ही ली है राजीव की मां गुरिंदर की जान। अब देखना होगा क्या राजीव सबके सामने धक्के मार के Neeti को घर से निकालेगा, करेगा अरेस्ट, क्या जेल की सलाखों के पीछे चली जाएगी Neeti, या फिर Neeti रचेंगी नया सॉन्ग और फिर से करेगी हाई वोल्टेज ड्रामा, करेगी याददाश्त जाने का नाटक। क्या गुरिंदर की बच जाएगी जान? गुरिंदर फिलहाल कोमा में है। क्या गुरिंदर को आ पाएगा होश और गुरिंदर करेगी Neeti का पर्दाफाश? क्या लगता है आपको? कमेंट्स में बताइए और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को।